Good morning to all of you. आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल Touch Exam में स्वागत है। देखिए, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं झारखंड एकेडमिक काउंसिल रांची की तरफ से जो एडमिशन टेस्ट निकाला गया है दो स्कूल के लिए, नेतरहाट विद्यालय और इंदिरा गांधी बालिका विद्यालय, दो विद्यालय के लिए जो एंट्रेंस एग्ज़ाम निकाला गया है, वहाँ पे एडमिशन के लिए हर बार हर साल एंट्रेंस एग्ज़ाम होती है। इसके रिगार्डिंग ये नोटिस निकाली गई है। जो एंट्रेंस का ऑनलाइन जो फॉर्म भरना है उसका डेट आ चुका है। जो भी विद्यार्थी, जो भी गार्जियन अपने बच्चे को कक्षा छः छः से लेकर आगे तक की शिक्षा देना चाहते हैं नेतरहाट विद्यालय या इंदिरा गांधी बालिका विद्यालय से, तो आपके लिए मौका आ गया है। आप अभी अप्लाई कर दें। वो सेशन 2020-21 के लिए होगा, 2020-21 के लिए वो सेशन अभी लागू कर दिया जाएगा। ठीक है, तो चलिए इसी तरह का जो नोटिस है मैं आपको बतला रहा हूँ, एक एक कर पूरे नोटिस को सुनिएगा, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही टर्म एंड कंडीशन रूल है इसके रिगार्डिंग, क्योंकि ये जो विद्यालय है वो बहुत अच्छे विद्यालय हैं, बहुत अच्छे कैटेगरी के विद्यालय हैं, रेसिडेंटल विद्या स्कूल है। ठीक है, तो इसके लिए बहुत ही अच्छे विद्यालय, बहुत कोई का सपना रहता है कि इस विद्यालय में हम एडमिशन लें, अपने बच्चों का एडमिशन कराएं। तो चलिए हम एक एक कर आपको जो कंप्लीट नोटिस है वो बतला देना चाहते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम यहाँ देख रहे हैं झारखंड एकेडमिक काउंसिल रांची की तरफ से ये नोटिस निकाला गया है। ठीक है, इनमें जो एडमिशन आपका होगा उसके लिए आपको ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करने की ज़रूरत है। ऑनलाइन फॉर्म एडमिशन टेस्ट ली जाएगी। एडमिशन टेस्ट कैसे होगा और क्या इसका प्रोसेस है वो सब इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है, पूरे वीडियो में बने रहिए, आपको पूरी जानकारी मैं बतला रहा हूँ। सबसे पहले यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग झारखंड सरकार द्वारा नेतरहाट विद्यालय एवं इंदिरा गांधी बालिका विद्यालय के तर्ज पर दक्षिणी छोटा नागपुर संस्थान प्रांगण एवं कोल्हान प्रमंडल से संचालित आवासीय विद्यालय तथा इंदिरा गांधी बालिका विद्यालय हजारीबाग के सत्र 2020-21 में कक्षा छः में नामांकन हेतु प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण सूचना। ठीक है, जो कंप्लीट नोटिस है वो आपको फर्स्ट में बता दिए। Residential girls school Ranchi, Indira Gandhi Balika Vidyalaya Hazaribagh, ये फीमेल के लिए जो गर्ल्स कैंडिडेट है ये दो स्कूल में अप्लाई कर सकती है, और जो मेल कैंडिडेट है जितने भी बॉय हैं वो दो स्कूल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Residential boys school Dumka, residential boys school Chaibasa. ठीक है, ये टोटली चार स्कूल है, दो गर्ल्स के लिए दो बॉयज़ के लिए। टोटल स्कूल्स में सीट की बात करें तो 100 सीट पे एडमिशन टेस्ट ली जाती है। 100 सीट प्रति विद्यालय, जो फीमेल के लिए सीट है वो 200 सीट हो रही है दो विद्यालय में करके, मेल का भी जो है वो 200 सीट के लिए एंट्रेंस होगा दो विद्यालय के लिए। ठीक है, आगे हम पूरी डिटेल को बतला रहे हैं। चलिए यहाँ पे जो फर्स्ट नोटिस है वो देखिए, क्या क्या एलिजिबल क्राइटेरिया है उनको प्रवेश लेने के लिए, क्या क्या उसको आवेदन आमंत्रित करने के लिए, आवेदन भरने के लिए उनको क्या क्या योग्यता चाहिए, उसके लिए हम पहले बात करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है का नंबर में फर्स्ट में, झारखंड राज्य के मूल निवासी स्थानीय निवासी होना अनिवार्य है। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करेंगे वो झारखंड के निवासी, मतलब जो 24 जिला है झारखंड के, वो कोई भी जिला वाले भर सकते हैं। झारखंड के बाहर वाले अप्लाई नहीं कर पाएंगे क्योंकि यहाँ पे मूल निवासी और स्थानीय निवासी का प्रमाण पत्र या तो फिर उनको होना बहुत ही जरूरी है, ठीक है। आगे हम यहाँ बात करते हैं दूसरा नंबर जो नोटिस है, 1 अगस्त 2020 को उनकी उम्र 10 वर्ष से कम और 12 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये बात ध्यान रखिएगा, 1 अगस्त 2020 को उनका जो उम्र है वो मिनिमम 10 साल हो जाना चाहिए कंप्लीट, वो बच्चा का उम्र। और अधिकतर बात करें, मैक्सिमम एज की बात करें तो 12 साल होना चाहिए। अगर इस डेट को 12 साल से ज़्यादा हो रहा है तो वो एलिजिबल नहीं है, और अगर 10 साल से भी कम उनका उम्र हो रहा है तो वो भी एलिजिबल नहीं है। तो वैसे कैंडिडेट वैसे जो फिफ्थ क्लास में होते हैं, ये डेट ऑफ बर्थ जो होता है वो मैनेजेबली इस हिसाब से ही सेट किया होता है, उसके लिए आपको सोचना नहीं। उनका जो एज है वो 10 से 12 साल के बीच ही होगा, आप उसके लिए सोचना ही नहीं है कि एज होगा कि नहीं, पर भी आप देख लें क्योंकि एज बहुत वैलिड ये मायने रखता है। अगर एज के हिसाब से आप नहीं आएंगे तो आपका नहीं हो पाएगा। बोल रहा है किसी भी सरकारी या मान्यता प्राप्त विद्यालय से 5वीं कक्षा उत्तीर्ण एवं कक्षा 6 में अध्ययनरत हो, वो जो स्टूडेंट हो वो या तो गवर्नमेंट स्कूल से, या तो वो गवर्नमेंट स्कूल से फिफ्थ क्लास पास किया हो, या तो फिर कोई भी मान्यता प्राप्त जो गवर्नमेंट से अप्रूव्ड स्कूल है वहाँ से वो fifth class, fifth class exam देकर उत्तीर्ण हो गया हो और वो छठा क्लास में अध्ययनरत हो, मतलब सिक्स क्लास में उसको भेज दिया गया हो, ऐसे ही कैंडिडेट एलिजिबल हैं इस उस विद्यालय के लिए। आपको मैं बता दे रहा हूँ, ये सब जो विद्यालय है, जितने भी चारों विद्यालय हैं, इनमें जो है सिक्स क्लास में एंट्रेंस होती है, उसके बाद ये ट्वेल्थ तक आपको फ्री में शिक्षा देती है, बस फ्री में शिक्षा देती है, ये बात ध्यान रखिएगा। जो है मिनिमम फीस आपको पे करना पड़ता है। काफ़ी अच्छा विद्यालय, आप ये बात मन में ध्यान रखिएगा। करते हैं चौथा नोटिस क्या है, आरक्षित कोटि के अभ्यर्थियों को कार्मिक प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग झारखंड सरकार द्वारा घोषित सक्षम प्राधिकार अनुमंडल पदाधिकारी द्वारा निर्गत आरक्षण कोटि जाति प्रमाण पत्र आवेदन के साथ संकलन करना आवश्यक होगा। देखिए ये जो नोटिस है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जितने भी कैंडिडेट हैं, ठीक है, वो निर्गत आरक्षण कोटि और जाति प्रमाण पत्र, ठीक है, जो भी वो उसका कास्ट सर्टिफिकेट होगा वो अनुमंडल पदाधिकारी जो है, अनुमंडल पदाधिकारी या तो फिर उसके ऊपर एसडीओ या तो फिर डीसी के द्वारा जो निर्गत सर्टिफिकेट होगा रेसिडेंस का, ठीक है, स्थानीय प्रमाण पत्र का, और जो उनका कास्ट सर्टिफिकेट होगा, जाति प्रमाण पत्र, वो चाहिए डॉक्यूमेंट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये अगर अभी आप नहीं भी दे पाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आपका जब एडमिशन होगा तब ये डॉक्यूमेंट आपको चाहिए, ठीक है, ये बात ध्यान में रखिएगा। आगे हम यहाँ पे बात करते हैं दूसरी जो है परीक्षा की तिथि, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डेट आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है, कि कब से आपका फॉर्म जो है स्टार्ट होने वाला है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ परीक्षा आवेदन प्रपत्र निम्न कार्यक्रम के अनुसार भरा जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट है ऑनलाइन परीक्षा आवेदन प्रपत्र भरने की तिथि, ठीक है, जो आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन अप्लाई करने का तिथि है वो दिनांक तेरह छः दो हज़ार बीस, तेरह जून दो हज़ार बीस से लेकर दो जुल-, जुलाई 2020 तक भरा जाएगा, ठीक है, ये बात ध्यान में रखिएगा, तेरह छः दो हज़ार बीस से दो सात दो हज़ार बीस तक ही भरा जाएगा। आगे हम यहाँ बात करते हैं दूसरा नोटिस, परीक्षा द्वारा ऑनलाइन भरे गए आवेदन का प्रिंट निकालकर विद्यालय प्रधान से अभिप्रमाणित कर, कराने के पश्चात शुल्क सहित प्रखंड शिक्षा प्र-, प्रसार पदाधिकारी, जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय में जमा कर, करने की तिथि, ठीक है। एक बात ध्यान रखिएगा, आपका जो फॉर्म भरा गया, ठीक है, आपका जो फॉर्म फिलअप हो गया, उसके बाद एक बात को आप ध्यान में रखिएगा, आपका जो फॉर्म फिलअप हुआ, जो रिसीविंग आपका निकलेगा, वो आपको स्कूल के प्रिंसिपल को एक प्रिंट आउट देना है और उनको जमा करना है। और दूसरा जो प्रिंट आउट है, आपके जो अपना जिला है, शिक्षा पदाधिकारी, जिला शिक्षा पदाधिकारी या शिक्षा प्रसार पदाधिकारी, वहाँ पे एक कॉपी देना है, ये बात ध्यान रखिएगा। फर्स्टली आपको फॉर्म भरना है, उसके बाद प्रिंसिपल को देना है, स्कूल को प्रिंसिपल के, उसके बाद आपको देना है दूसरा जो जिला शिक्षा पदाधिकारी है वहाँ पे एक फॉर्म जमा करना है, ठीक है। आगे हम यहाँ बात करते हैं प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी कार्यालय द्वारा जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय में शुल्क सहित आवेदन प्रपत्र जमा करने की तिथि जो है वो पंद्रह छः दो हज़ार बीस से लेकर चार सात दो हज़ार बीस तक है। आगे फिर हम बात करते हैं परिषद द्वारा प्रेषक किए गए फॉर्मेट में भरे हुए आवेदन प्रपत्र की जांच कर कोटिवार समय समेकित सूची बनाकर शुल्क सहित परिषद में जमा करने की तिथि। ये सब जो नोटिस है ये सब आपके लिए नहीं है, ये जो है वो कार्यालय का काम है, ठीक है, ये सब नोटिस आपके लिए नहीं है, ठीक है। एक नोटिस यहाँ पे है आपका फिफ्थ नंबर में, ऑनलाइन प्रवेश पत्र डाउनलोड करने की जो तिथि है वो आपका ऑनलाइन मेथड से ही आएगा और ऑनलाइन वेबसाइट जैक के वेबसाइट पे ही जाके आपको डाउनलोड करना है, वो पंद्रह सात दो हज़ार बीस तक आप आ जाएगी, ठीक है। तो पंद्रह सात दो हज़ार बीस के बाद आप डाउनलोड कर सकते हैं। आगे हम यहाँ बात करते हैं कि आप कहाँ से अप्लाई करेंगे इनका फॉर्म। तो देखिए परीक्षा आवेदन प्रपत्र भरने से संबंध आवश्यक सूचना यहाँ पे दिया गया है। फर्स्ट है परीक्षा आवेदन प्रपत्र परिषद के वेबसाइट www.jac.jharkhand.gov.in पर उपलब्ध है, वहाँ से आप जाकर अप्लाई कर लेंगे, ठीक है। इसके रिगार्डिंग जो वेब, ऑफिशियल लिंक है अप्लाई करने का वो मैं अपने डिस्क्रिप्शन में लगा चुका हूँ, आप वहाँ से जाकर सिंपली अप्लाई कर सकते हैं। सिंपल सा फॉर्म है, आप आराम से भरेंगे, ठीक है। अगर आपको दिक्कत हो रहा है तो आप हमें बताएं, ठीक है, कमेंट बॉक्स में हम आपकी पूरी सहायता करेंगे। आगे पे यहाँ पे लिखा है जिसे ऑनलाइन भरा जा सकेगा। दूसरा है अभ्यर्थी वेबसाइट पर उपलब्ध गाइडलाइन से वर्ण वर्णित दिशा निर्देश को भली भांति पढ़कर, जो टर्म एंड कंडीशन उसको आप पढ़ ले, नहीं तो फिर हम बतला ही दे रहे हैं। आगे यहाँ पे दिखा हुआ परीक्षा आवेदन प्राप्त संबंधित विद्यालय जिसमें छात्र छात्रा के नामांकन हेतु आवेदन देना है का चयन किया जाना आवश्यक होगा एवं चयन के उपरांत इसमें कोई परिवर्तन नहीं की जाएगी। एक बात ध्यान रखिएगा, जब भी आप अप्लाई करेंगे तो जो आपका सही सही डेटा है, date of birth, name, father's name या तो अपना एड्रेस जो है वो गलत नहीं कीजिएगा, अन्यथा वो बाद में आपका चेंज नहीं होगा, करेक्शन का डेट नहीं दिया जाएगा, ठीक है। ये बात ध्यान में रखिएगा, जो भी भरिएगा सही से भरिएगा, अच्छा से देख कर भरिएगा, ठीक है। आगे वही नोटिस दिया गया है कि आपका जो अगर हो जाएगा प्रिंट आउट जो निकलेगा वो आप प्रधानाचार्य को, स्कूल के प्रधान को जाकर समर्पित करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे नोटिस दिया हुआ है कि आप फिर उसके बाद क्या करेंगे, अपना जो जिला शिक्षा पदाधिकारी है वहाँ पे आप देंगे, उसके उसके साथ जो आप देंगे वहाँ पे आवासीय तथा जाति प्रमाण पत्र का छाया प्रति साथ में जमा करना अनिवार्य होगा, ये बात यहाँ लिख दी है। बट ये नोटिस देखिए, अगर आपके पास अभी नहीं है तो आप एक एप्लीकेशन जो है जिला शिक्षा पदाधिकारी को उसके साथ संकलित कर दे सकते हैं, आपको डेट दे दिया जाएगा। बट जब आपका एडमिशन होगा, एडमिशन के टाइम आपको जो कास्ट सर्टिफिकेट है और रेसिडेंट सर्टिफिकेट है वो आपको चाहिए ही चाहिए, ठीक है। अभी आप एप्लीकेशन दे दीजिए जिला शिक्षा पदाधिकारी को, वो मान लेंगे, आपका एप्लीकेशन ले लेंगे। बट आपका जब एडमिशन होगा, एडमिशन के टाइम जब आप नामांकन कराने जाएंगे, जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उस टाइम आपको दोनों डॉक्यूमेंट चाहिए ही चाहिए, ये बात ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे कुछ समान निर्देश दिया गया है एग्जामिनेशन से रिगार्डिंग, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो चलिए हम बतला देते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, लिखित परीक्षा ओ एम आर सीट के माध्यम से लिया जाएगा, ठीक है। जो आपका लिखित परीक्षा है वो ओ एम आर सीट के माध्यम से लिया जाएगा, ये बात ध्यान रखिएगा। ये ओ एम आर सीट क्या होता है, तो O M R sheet M C Q जब क्वेश्चंस आते हैं, बहुविकल्पीय जब प्रश्न पूछे जाते हैं, एम सी क्यू प्रश्न पूछे जाते हैं, तो एक ऑप्शन का चार घेरा बनाया हुआ रहता है, ठीक है। एक क्वेश्चन, सॉरी, एक क्वेश्चन का चार घेरा बनाया रहता है, जो आंसर सही है उसमें आपको गोल करना रहता है, ऐसे रंगना होता है। ये ओ एम आर सीट का प्रैक्टिस आप कर लें और तैयारी करते रहें। बहुत ही अच्छा विद्यालय का ये नोटिस है, बहुत ही अच्छा विद्यालय। एक बार आपका एडमिशन अगर यहाँ पे हो गया तो समझो कि आप सेटल हो जाओगे। नवोदय जे एन बी, जैसे जे एन बी जवाहर नवोदय विद्यालय है, उसी प्रकार का भी ये भी विद्यालय, बट जे एन बी जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा चलाया जाता है, और ये जो है रेसिडेंटल गर्ल्स स्कूल और रेसिडेंटल बॉयज़ स्कूल, ये जो है हमारे झारखंड गवर्नमेंट के द्वारा चलाया जाता है। तो ये भी काफ़ी अच्छा स्कूल है, आप इसको कम मत सोचे, बहुत ही अच्छा स्कूल है, ठीक है। आगे में आप बात करते हैं तो ये बता रहे हैं कि जो प्रत्येक स्कूल स्कूल जो है उनमें सौ सीट ही है। जैसे आपको फीमेल के लिए बता दिए, फीमेल के लिए दो स्कूल है कौन कौन सा, रेसिडेंटल गर्ल्स स्कूल रांची का एक और इंदिरा गांधी बालिका विद्यालय हजारीबाग का, ठीक है। फीमेल के लिए दो स्कूल, तो दोनों को मिलाकर टोटल 200 सीट के लिए एंट्रेंस होने वाला है गर्ल्स के लिए। वहीं अगर हम बात करें मेल कैंडिडेट बॉयज़ के लिए, ठीक है, तो बॉयज़ के लिए भी दो स्कूल है। कौन कौन सा, पहला जो है वो रेसिडेंशियल बॉयज़ स्कूल दुमका और दूसरा जो है वो रेसिडेंटल बॉयज़ स्कूल चाईबासा। तो इनका भी जो एग्जाम होने वाला है वो 200 सीट के लिए। तो बॉयज़ के लिए 200 सीट और गर्ल्स के लिए 200 सीट अलग अलग है, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे आगे बात करते हैं कि आपको परीक्षा कैसे देना है। वो परीक्षा आपका जो होगा वो दो पाली में होगा, ठीक है, दो पाली में होगा, दो, टू पीरियड में होगा, ठीक है, और ढाई घंटा का होगा, कितना, टू एंड हाफ आवर का होगा, ये बात ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और जो परीक्षा स्टार्ट की जाएगी उसके उपरांत आपको, उसके पहले पंद्रह मिनट पहले आपको क्वेश्चन पेपर दे दिया जाएगा। आगे हम यहाँ बात करते हैं परीक्षा कार्यक्रम का। परीक्षा कार्यक्रम होगा वो आपका किस प्रकार होगा, ठीक है। तो आपका देखिए ये परीक्षा कार्यक्रम जो होने वाला है वो दो शिफ्ट में होगा, ठीक है, दो शिफ्ट में दो पाली में होगा, एक ही दिन होगा, उन्नीस उन्नीस सात दो हज़ार बीस को, ठीक है। किस तारीख को, उन्नीस सात दो हज़ार बीस को आपका एग्जाम होने वाला है। ये डेट आपका फाइनली यहाँ पे दे दिया गया, ठीक है, उन्नीस जुलाई 2020 को। पहला जो एग्जाम है वो दस बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक चलेगी, ठीक है। और दूसरा जो है उन्नीस सात दो हज़ार बीस को ही है, वो डेढ़ बजे से लेकर चार बजे तक चलेगी, ठीक है, डेढ़ बजे से लेकर चार बजे तक चलेगी। अब हम चलिए बात करते हैं कौन-कौन सब्जेक्ट का आपका एग्जाम होगा। आप अगर तैयारी कर रहे हैं तो आपको पता ही होगा कौन-कौन इसका सब्जेक्ट का एग्जामिनेशन ली जाती है, क्या इसका सिलेबस है। हम फिर भी बतला दे रहे हैं। देखिए यहाँ पे फर्स्ट जो एग्जाम है वो गणित का लिया जाएगा, मैथ का, वो टोटल फिफ्टी मार्क्स का होगा, पचास मार्क्स का, ठीक है। ये ग्रुप ए में सम्मिलित है, ठीक है। दूसरा वही पेपर जो होगा वो सामाजिक अध्ययन, समाज, समान ज्ञान एवं समान विज्ञान का होगा, पचास नंबर का। उनका जो देखिए क्या है, समान ज्ञान, समान ज्ञान का एग्जाम होगा वो दस मार्क्स का, ठीक है। वहीं समान विज्ञान का जो मार्क्स होगा वो आपका होगा, समान विज्ञान का मार्क्स होगा जो वो बीस मार्क्स का होगा, कंप्लीट बीस मार्क्स का। तो कितना हो गया टोटल मिलाकर फिफ्टी मार्क्स कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपको बतला दे रहे हैं जो दूसरा यहाँ पे है, दूसरा सॉरी थर्ड नंबर में जो है भाषा का आपका एक हिंदी भाषा का एग्जाम होगा, वो पचास मार्क्स का पूरी ली जाएगी, ठीक है। ये आपका ग्रुप ग्रुप बी में जो होगा सेकंड पाली में एग्जाम ली जाएगी, ठीक है। वही एक पेपर और है सामान्य मानसिक योग्यता का, वो आप भी आपका पचास मार्क्स का होगा, ठीक है। वो भी बाईलैंग्वेज होगा, यहाँ पे भाषा नहीं दी हुआ, मतलब हिंदी इंग्लिश दोनों में आपका क्वेश्चन पेपर रहेगा।
ये भी जो एग्जाम है वो 50 मार्क्स की ली जाएगी, ठीक है। ये ग्रुप बी में सम्मिलित है। तो टोटली आप ये तैयारी करके जाइएगा। आपका जो एग्जाम है उन्नीस सात दो हज़ार बीस को कम्प्लीटली ले ले लिया जाएगा। ये फाइनली नोटिफिकेशन में दे दिया गया है। आगे में यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट नोटिस है वो बात कर लेते हैं। परीक्षा आवेदन प्रपत्र के साथ दो सौ रुपये मात्र का बैंक ड्राफ्ट जो किसी भी राष्ट्रीयकृत बैंक द्वारा जैक फंड जैक फंड के नाम से निर्गत एवं रांची में भुगताई हो के रूप में संकलन करना अनिवार्य होगा। अनुसूचित जाति एवं अनुसू-, अनुसूचित जनजाति कोटि के लिए या शुल्क सौ रुपये होगा, ठीक है। आपको जो है टू हंड्रेड रुपीज़ का फ़ी भी पे करना है, वो बैंक ड्राफ्ट के माध्यम से कोई भी राष्ट्रीयकृत बैंक होगा उससे आप जैक फंड के नाम से निर्गत करा सकते हैं। और वहीं अगर हम बात करें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति कोटि के लिए तो इनको पे करना है वन हंड्रेड रुपीज़, वो भी इसी मेथड से बैंक में जाकर ही पे करेंगे। आगे हम यहाँ बात कर लेते हैं कोई नेक्स्ट जो है ऑनलाइन भरे गए परीक्षा आवेदन प्रपत्र प्रिंट विद्यालय को प्रधान, ये प्रधानाचार्य से जो होगा प्रधान द्वारा हस्ताक्षर करा लेंगे और स्टैम्प भी उसमें जरूर लगा लेंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और पर उसके बाद जो आप है जिला शिक्षा पदाधिकारी के, के पास आप जमा कर देंगे। और आगे जो हम बता दे रहे हैं वो प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी के साथ जो आपको आवासीय जाति प्रमाण पत्र और छाया प्रति के सहित जो आपको जमा करना है वो तो नोटिस में बतला दिया हूँ। अगर आपके पास अभी नहीं होगा तो आप अभी जमा कर दीजिएगा, उसको आप एडमिशन के टाइप चाहिए चाहिए, ठीक है, ये बात ध्यान में। आप जो एप्लीकेशन फॉर्म के साथ जो प्रिंट आउट जमा करेंगे वो बोर्ड के द्वारा जांच किया जाएगा, ये फाइनली यहाँ पे लिख दिया गया है, ठीक है। तो आप कंप्लीटली जो होगा कास्ट सर्टिफिकेट या तो फिर आपका रेसिडेंट जाति प्रमाण पत्र और फिर स्थानीय प्रमाण पत्र, वो आप सीओ या तो सीओ के ऊपर पद से, जैसे आप सीओ से बनाएंगे तब भी आपका काम चल सकता है, नहीं तो आप एसडीओ से भी बनवा सकते हैं, नहीं तो आप अपने डीसी से भी बनवा सकते हैं, अपने जिला के कोई भी आपका सर्टिफिकेट चलेगा, ये बात ध्यान रखिएगा। एक बात फिर से मैं बोल दे रहा हूँ, लास्ट डेट को आप ध्यान में रखिएगा, इनका जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन का वो आप ध्यान में रखिएगा, दो जुलाई 2020 तक इसका लास्ट डेट है, आप उसके पहले अप्लाई कर दें। और जो आवेदन पत्र जमा करना है विद्यालय में और वहाँ से जो साइन कराना है, उसके बाद जो जिला शिक्षा पदाधिकारी को जमा करना है वो भी डेट आप ध्यान में रखिएगा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट है, आप इसको ध्यान में रखकर अपना जो पूरी, अ, इसका प्रोसेस है आप कंप्लीट करके रखिए, आपका अच्छा से कोई दिक्कत नहीं होगा, आपका आराम से एग्जामिनेशन ले ली जाएगी, आपकी सिलेक्शन हो ज-, हो जाएगी, आप अच्छा से तैयारी करते रहिए, ठीक है। उसके बाद जो भी है एक नोटिस और इम्पॉर्टेंट नोटिस है, इनमें जो है मेडिकल एक एग्जामिनेशन भी होता है, एग्जामिनेशन नहीं बोल सकते, आपका मेडिकल टेस्ट भी होता है, वो आप किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल से अपना जो है, आ, अपना गवर्नमेंट हॉस्पिटल से आप निर्गत करा सकते हैं, अपने जो सदर हॉस्पिटल है आपके जिला में उससे भी आप अपना जो सर्टिफिकेट है वो दे सकते हैं कि हम स्वस्थ हैं, हमारे अंदर कोई भी प्रकार की बीमारी नहीं है, इससे वो क्लियर हो जाएगी। तो आशा है कि आप इस वीडियो में आपको पूरी अच्छा से समझ में आ गया होगा कि कैसे इसका प्रोसेस है, क्या और कैसे अप्लाई करना है। किसी भी प्रकार का अगर आपको दिक्कत होता है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं उसके रिगार्डिंग आपको पूरी सहायता करने की कोशिश करूंगा। Thanks for watching, have a nice day.